हेलो स्टुदेंट्स वेलकम अगें तो दिस चैनल इंग्लिस एट यूर फिंगर टिप्स स्टुदेंट्स आज हम जो हमारी सीरीज चली हुई है टाइम एंड टेंज उसका पार्ट एट एक्स्प्लेंड करेंगे यही आठ्वा टेंज आपके सकते हैं कि आज हम आठ्वा टे पास्ट परफेक्ट कॉंटिन्यूस टेंज की पहचान क्या होती है जिन सेंटेसिस के अंत में रहा था रही थी रहे थे हुआ था हुई थी हुए थे आधी शब्द दिये होते हैं रहा था रही थी रहे थे हुआ था हुई था हुई थी हुए थे आधी शब्द दिये होते ह या हले पाष्ट टरेंस में पाष्ट में पार्यग का लगातार जारी रहना दिया होता है। अब देखें, इतनी पहचान जितनी मैंने बताई है, कि पास्ट में लगातार कारिये का जारी रहना, हुआ था, हुई थी, हुए थी, रहा था, रही थी, रहे थी, रहे थी, आदिशम पाहे जाते हैं, यह सिंपल कॉंटिन्यूस की भी पहचान है, तो डिफरेंसिस में क्या ह कि जहां कारिये के जारी रहने का समय भी दिया होगा, पास्ट में कारिये का जारी रहना, सेंटेसिस के अंत में रहा था, रहे थी, रहे थे, हुआ था, हुई थी, हुए थे, यहारी का पास्ट में निरंतर जारी रहना पाया जाता है, और साथी साथ कारिये के जारी रहने क समय भी दिया होता है, तो जिन sentences की ये पहचान होती है, उनको हम past perfect continuous sense की अंतरगत रखते हैं, किस तरह से translation करते हैं, affirmative के लिए क्या rules हैं, क्या formation होगी, negative sentences के लिए क्या rules होगी, क्या formation होगी, एक-एक करके देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं, affirmative sentences, कौन से होता है, students affirmative sentences, जिन में किसी statement को स्वीकार कर लिया जाता है, और इसको हम, इन sentences को हम positive sentences भी कहते हैं, तो affirmative या positive sentences, students in sentences में, इस tense में सभी subjects के साथ, चाहे वो एक-वचल subject हो, चाहे वो भौ-वचल subject हो, यानि singular subject हो, या plural subject हो, या subject के रूप में आई दिया हो, सभी के साथ, हम एक ही helping verb लगाते हैं, और वो क्या होती है, head, bean, तो subject, चाहे singular हो, या plural हो, उसके बाद, head plus bean, verb की first form, ing, object, remaining part, अब देखें, यहां, चोकिश sentences में, इस परकार के sentences में क्या होगा, समय भी दिया होगा, तो जो समय दिया होगा, उसके पहले हम क्या लगाएंगे, since, और four, और फिर बाद में लगाएंगे हम, क्या, जो time दिया होगा, बाद में fully stop, since, यह पहले भी discuss कर चुके हैं, present perfect continuous tense में, कि यदि point of time दिया होता है, यानि निष्चित समय दिया तो उसके लिए हम since का प्रियोग करते हैं, और यदि period of time दिया होता है, यानि अनिष्चित समय दिया होता है, तो उसके लिए हम four का use करते हैं, अब देखें, क्या होगा subject, उसके बाद head, फिर bean, वर्ब की first form में देखें, एक example से देखते हैं, वह बहुत सालों से इस मकान में रह रहा था, अब देखें, यहां इस sentence में हम देखें, तो इसमें काम क्या है, मकान में रहनेगा, पाष्ट में लगातार चल रहा था, और उसके चलने का समय भी दिया है, कितने दिनों से चल रहा था कारिया, बहुत सालों से चल रहा था, तो क्या हो जाएगा, he, और उसके साथ, had been, he had been living in this house, एन इस चिसम है, यानि period of time में तुम क्या लगाएंगे, four, four, many years, he had been living in this house for many years, इसी तरह से, मैं, 1990 से, अंगरेजी पढ़ा रहा था, अधेगिस में क्या कारिया है, इसमें अंगरेजी पढ़ाने का, लगातार पास्ट में जारी रहना है, और जारी रहने का समय भी दिया है, कब से चलना है का रहे है, 1990 से, तो क्या हो जाएगा, I, और सभी के साथ हम क्या लगाते है, had been, I had been teaching English, अब की बार कैसा time है, point of time है, point of time क्यों है, क्योंकि अर्षन दिया हुआ है, जब कोई date दिया होती है, month का नाम दिया होता है, day का दिया होता है, या proper time दिया होता है, इतने बजे, तो हम since का use करते हैं, since 1990, तो इस तरह से students, subject had, फिर been, क्वर्ब की फर्ट फर्म आइन जी, object, remaining part, since 4, जो भी इसमें suitable है, period of time और point of time हमें देखना होगा, since 4 लगाने के लिए, सबसे बाद में क्या होगा, time होगा, तो यह आपके हुए affirmative या positive sentences, easy है, बहुत difficult नहीं है, अब देखते है negative sentences, negative sentences students कौन से होते हैं, जिसमें किसी statement को refuse कर दिया जाता है, मना कर दिया जाता है, affirmative में स्विकार कर जाता है, और negative में क्या कर देते हैं, उसको refuse कर देते हैं, यहनि sentences में नहीं आ जाता है, तो ऐसी condition में जो sentence होगा, हम उसमें क्या करेंगे सिर्फ, head के बाद bean note का परियोग, subject, plus head, plus note, plus bean, जो negative sentences होगे, उसमें head bean के बीच में note का परियोग करते हैं, और students continuous tense में कभी भी never की sense नहीं बनती है, चाहे वो simple continuous हो, चाहे वो perfect continuous हो, तो continuous जो tense होगा, उसमें never की sense बनती ही नहीं है, तो इसमें never use होगा नहीं, तो क्या formation हो जाएगी? Subject singular or plural हो, आई हो, कुछ भी हो, उसके साथ head, और फिर bean से पहले note, तो यानि head और bean के बीच में note आजाएगा, वर्ब की first problem आएं जी, उसमें कोई compromise नी, as it is, object remaining part, since 4, time के according, period of time या point of time के हिसाब से, since or 4 आजाएगा, वज़े से, वह, दो गंटे से, कपड़े नहीं धो रही थी, तो क्या हो जाएगा? अब देखे टाइम कौन सा दिया है? टाइम दिया दो गंटे से, इसका मतलब क्या है? पीरिड of time है, तो क्या जाएगा? और तू आज, इसी तरह से, वह, सुबह, नो बज़े से, आपकी प्रतिक्षा नहीं कर रहा था, तो क्या हो जाएगा? अब की बार पोइंट ओफ टाइम है? सिंस नाइन एम, अब यहाँ धान दीजे, चुकि सुबह नो बज़े हैं, तो यहाँ तो आप चाहेए सिंस नाइन एम यहाँ लग यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप क्या करेंगे? इसलिए, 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 इसलिए नाइन एम, यहाँ नाइन एम, यहाँ ज़े दोफेर के बारा बजे करेंगे? रात के बारे बज़े के बाद दोपेर के बारे बज़े से पहले बीच का जितना भी टाइम होता है वो एम में आता है और दोपेर के बारे बज़े के बाद और रात के बारे बज़े से पहले जितना भी टाइम होता है वो पी-म में आता है तो योदि शाम के बज़े दिया होत इंटेरोगेटिव सेंटेंसिस नेवर का परियोग होगा नहीं, नोट का परियोग होगा नोट हमेशा ध्यान रखेंगे कि हैड और बील के बीच में उज़ किया जाएगा स्टुडेंट्स भर देखते हैं इंटेरोगेटिव सेंटेंसिज doctor जिनके द्वारा प्रसंद पूछने के दिए किसी इंटेरोगेटिव वर्ड का यूज किया ग्या हो और दूसरा क्या है, दूसरे कुश्यन होते हैं, टेग टाइप कुश्यन या येस और नो अंसर टाइप कुश्यन जिन में प्रसंद पूछने के लिए इंटेरोगेटी वर्ड का यूज नहीं किया जाता, बलकि हिंदी में सेंटेंस के शुरू में क्या आ जाता है और उसकी अंग्रेजी जब बनाते हैं, तो according to tense, helping word या modal auxiliary को हम स्टार्टिंग में लगाते हैं, क्या की अंग्रेजी वर्ट का प्रियोग ऐसे sentences में नहीं होता, तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, हम देखते हैं, य टाइप कुश्यन, तो य टाइप कुश्यन में क्या होगा सबसे पहले आजाएगा आपका interrogative word, उसके बाद head, interrogative word, interrogative word के बाद आपका आजाएगा head, उसके बाद आएगा subject, और यदि sentence negative है तो फिर note, और फिर आपका आजाएगा बीन, वर्ब की first form में हैं जी, object remaining part, since 4 जैसा भी आपका time होगा, और बाद में सबसे time, और सबसे last में आ interrogative and interrogative sentences के इंत में हम barc of interrogation का use करते हैं, अब देखे एक example से किलियर करते हैं, वे सुभै से कहां खेलने जा रहे थे, आप इसमें word कहा है, ये कहां है, जदि आप इस कहां को निकिते हैं, निकाल दे तो वे सुभै से खेलने जा रहे थे, यदि आपने कहां word को निकाल दिया, तो फिर हो question ही नहीं रहा, फिर हो क्या बन जाता है, फिर हो बन जाता है, affirmative sentence या असर्टिव sentence बन जाता है, यदि आप उस interrogative word को उस sentence में से निकाल देते हैं, तो इस word के कारण ये sentence question बना आप दे लेगी, where had they been going to play since morning, morning, evening, midnight, midday, noon, ये भी point of time होते हैं, इनके साथ भी हम since use करते हैं, तो where, सबसे पहले, head they been, देगी ध्यान रखेंगे, head bean के बीच में subject आएगा, और यदि negative ही sentence है, तो subject के बाद में note आजाएगा, यदि head, subject, note और उसके बाद बीन, तो कई बार क्या होता है, students, ये भी ध्यान रखेंगे, कि जब हम subject, head के बाद subject लिखते हैं, note लिखते हैं, तो कई बार हम bean को miss कर देते हैं, तो ध्यान रखेंगे कि bean को miss नहीं करेंगे, और bean से, head के बीच में बीच में दोनों चीज आएगे, subject भी आएगा, और यदि जरू अपना कारिया क्यों नहीं कर रही थी, अब कि बार sentence negative भी है, तो सबसे पहले हम यह देखें किसके कारण ये question word बना, चो के कारण बना है, क्यों के कारण बना है, क्योंकि यह आप इसे निकालते हैं, वह दो गंटे से अपना कारिया नहीं कर रही थी, तो sentence असर्टिव बन ज जाता है, इस word के कारण ये question बना है, वह दो गंटे से अपना कारिया क्यों नहीं कर रही थी, तो क्यों वह दो शब्द है, जिसके कारण ये sentence question बना है, तो पहले इसी की English हम लगाते हैं, तो क्या हो जाएगा, why had she, अब negative भी है, तो है ही note, और फिर उसके बाद, दीन, तो why had she not been doing her work, period of time दिया, दो गंटे से, तो क्या हो जाएगा, for two hours, why had she not been had or been की बीच में she and note दो, why had she not been doing her work for two hours, अपने अपनी की English में जैसा, subject के according की आतिया, चुकि यह subject C है, तो C के साथ अपनी की English हर आएगी, यदि यह ही होता, तो ही हो जाती यदि यहां I होता तो माई work हो जाता, यदि subject Day होता, तो their work हो जाता, subject U होता, तो your work हो जाता, subject V होता, तो अवर वर को जाता, subject यदि कोई नाम होता, किसी person का नाम होता और वो masculine gender होता तो फिर his लगाते और यदि किसी का नाम दिया है और वो किसी person का नाम दिया है और वो feminine gender में होता तब उसके लिए हर का यूज कलते तो अपने अपने के अगरेजी according to subject होती लेती है तो ये था आपका why type question आप देखते हैं दूसरा tag type question तैग type question कौन से होते हैं जिसमें कोई भी question word नहीं दिया होता sentence के शुरू में हिंदी में क्या दिया होता है और अंग्रेजी जब हम उसकी बनाते हैं तो उसके लिए हम भाट का प्रियोग नहीं करते और सीधा helping work को रखते हैं तो उसकी formation क्या हो जाएगी उसकी formation हो जाएगी कि sentence के शुरू में हम क्या लगा देगे head शुरू में head उसके सब्जेक्ट फिर note फिर बीन अभी भी head बीन के बीच में subject और जरूरी हो तो note दोनों आये हैं तो subject और note दोनों head बीन के बीच में head subject note बीन वर्ब की first form में आयें जी as it is affirmative negative interrogative तीनों object remaining part since or for उसके बाद time और सबसे last में mark of interrogation देखिए जैसे क्या आप दो सालों से हमें धोखा नहीं दे रहे थे क्या हो जाएगा had you not been cheating us अब देखिए क्या है दो सालों से तो पीरिड पीरिड ऑप टाइम फोर टू आर्स क्या हो जाएगा had you not been cheating us for two hours क्या आप दो सालों से हमें दोका नहीं दे रहती और देखिए चुकि नेगेटिव सेंटेंस था तो यू subject और subject के बाद note had और बीरिड के बीच में दोनों चीज़े आती हैं देखिए एक एक एक्जाम पर हो क्या वह है आदा गंटे से रामायन नहीं पड़ रही थी तो क्या हो जाएगा had she not been reading the Ramayana कैसा time है आदा गंटा यानि period of time तो क्या आएगा for half an hour क्या हो जाएगा had she not been reading the Ramayana for half an hour तो students यह आपका हुआ past perfect continuous tense का affirmative कैसे बनाएंगे आप negative कैसे बनाएंगे आपका interrogative कैसे बनेगा और interrogative में y type question कैसे बनेगे और tag type question कैसे बनेगे जहतक use की बात आती है difference clear है कि यदी sentence में कार्य का past में लगातार जारी रहना है और जारी रहने का समय नहीं दिया है यदी समय नहीं दिया है तो वो simple past continuous tense होगा पास्ट में कार्य का लगातार जारी रहना है पैचान में हुआ था हुई थी हुए थे रहा था रही थी रहती रहती आया है कार्य का लगातार जारी रहना है लेकिन समय नहीं दिया कार्यें के जारी रहने का तो simple continuous tense है और यदी समय दिया है फिर वो perfect continuous tense है एक example से clear कर लेते हैं मैं बाजार जा रहा था तो क्या हो जाएगा simple है I was going to market चो कि past continuous past में कार्य का लगातार जारी रहना दिया हुआ है लेकिन जारी रहने का समय नहीं दिया हुआ है जारी रहने का समय नहीं दिया इसलिए simple continuous और यदि यही sentence होता है कि मैं सुभह से बाजार जा रहा था अब इस condition में क्या है same condition वही जो वहाँ है वही यहाँ है लेकिन difference क्या आगया है कि इसमें कार्य के जारी रहने का समय भी दिया हुआ है कार्य कब से चल रहा है सुभह से अब जब दी sentence में कार्य का जारी रहना दिया होगा तो फिर आप उसको perfect continuous टेंस से बनाएंगे तो क्या हो जाएगा आई अब की बार्माज नहीं हो सकता I had been going to market since morning students CBAC board के 10th class में जो आता है gap filling के लिए अकसर उसमें एक ये sentence पूछ ले आता है और वर्ब को ब्लेंक छोड़ दे आता है कि आप कौन सी वर्ब महां लगाएंगे ताकि आपको ये पता हो कि कौन सी वर्ब महां पर लगनी चाहिए दूसरा जो 10th में CBAC का editing का जो portion आता है उस editing में भी हम क्या करते हैं है उस्तरह के question को कूछ ले आता है कि उसमें वाज हमने लगा दिया जबकी वह किसका है परफेक्टD 거예요 है यह उसमें काम का जारी रहने का समय भी दिया होता है क्या पार क्या होता है कि वह सिंप्ल कौन्टिनुवस होता है हमने headyin लगा दिया है जबकि उसमें कार्ये के जारी रहने का समय नहीं दिया होता, तो दोनों ही कंडिशन में हमें देखना होगा कि वहाँ हम उसमें simple past continuous tense की वर्ब लगाएं या perfect continuous tense की वर्ब लगाएं, competitive exam में क्या होता है, competitive exam में sport error के लिए perfect continuous दिया होता है, हम simple continuous में उसको देते हैं, simple continuous sentence है, हम उसमें perfect continuous की वर्ब लगा करके आपसे पूछ लेते हैं, कि बताएं किस पार्ट में A, B, C, किस पार्ट में error है, नहीं error है तो आपका answer हो जाएगा D, और ठीक इस तरह से improvement of the sentence में हम question पूछ रहते हैं, एक example से हम बता देते हैं आपको, एक example क्या है, इस तरह से होगा, जैसे एक example, यह sentence दे दिया आपका, she was playing chess with me for two hours, for an hour कर दीए, no error, यहाप का हो गया, D, और यहाँ, C वाजब लगी, A, B, and C, अब आपका sentence है, उसके चार पार्ट में divide कर दिया, A, B, and C, अब आपसे पूछा है कि where is the spot error, यदि आपकी error A part में तो आपका answer A है, यदि B part में है तो आप answer B, A, C में है तो आप answer C, और यदि कहीं error नहीं है तो आप answer D, अब हम देखें, इसमें simple continuous की verb apply की गई है, जबकि यहाँ 4NR, 4NR का मतलब क्या है, कार्ये के जारी रहने का समय दिया, इसका मतलब तो past perfect continuous है वरना चाहिए, तो आपका, आपने पकड़ ली mistake क्या है, मिस्टेक क्या है, कि यहाँ she was playing की बजाए, she had been playing होना चाहिए, क्योंकि perfect continuous tense है, तो एक इस तरह से, दूसरा जो improvement of the sentence है, उसमें क्या करते हैं, जहाँ possibility होती है, मिस्टेक होने की, उसको underline कर देते हैं, कि यहाँ possibility है sentence में है mistake है, अब चार option देते हैं, कि इस underline part को remove करके, इन में से किस part को लगाने से, वो आपकी mistake ठीक हो जाती है, तो क्या हो जाएगा, बाला – C ईक अब आपकी का जाती हो, दूसरा – C उस से सवस्ह hayan दोसरा, से उस प्लेंट को दोसरा को फिल्ट को करके, शर कके की को लाएग, जो चाय किसली हो जाती हो क्यूंक है नीय। एक ज़ुने हूएग c, जूसरा कि नापकी को दूसरा को को जां हो, जा लाएगागा क अब इन मेंसे अंडरलाइन पोर्शन के इस्थान पर इन मेंसे हम उसे हटा करके किस A, B, C, D, A, B, C मेंसे किसको रखने पर वो इंप्रू हो जाएगा नहीं होगा यहाँ, और यह पास्ट, परफेक्ट, कॉंटिनुस का उप्चन क्या आपका, C, तो आप कांस्वर हो जाएगा C, तो इस तरह से आपको देखना है कि कारिय के जारी रहने का यदी समय धिया है, और यदि simple कारिय का जारी रहना दिया है past में, उसमें कारिय के जारी रहने का समय नहीं दिया है, तो फिर आपका वो simple continuous में बनेगा, जह तक use की बात है students, इसका use कहा करते, जहां कोई कारिय है past में शुरू हुआ हो, past में ही समाप्त हो गया हो, और कुछ देर तक जारी रहा हो, अब देखें इस sentence को, यदि मानली जी कहें, she had been playing chess me for an hour, एक गंटे पहले कारिय पास्ट में शुरू हुआ था, एक गंटे तक चला था, और past में ही समाप्त हो गया, तो इस sentence का परियोग उन sentences में किया जाता है, जहां कारिय पास्ट में शुरू होता है, कुछ देर चलता है, पास्ट में फिनिस हो जाता है, तो हम past perfect continuous tense का use करते हैं, और कारिय के जारी रहने का समय भी दिया होता है, past में शुरू हुआ, कुछ देर चला, past में समाप्त हो गया, हम past perfect continuous tense का use करते हैं, तो students, यह था आपका time and tense का part 8, past perfect continuous tense, students, my video आपको पसंद आए, तो please like, share and subscribe, इतनी जादे से जादे share करें, सुब्सक्राइब जरूकरएं, तकि आने वाले videos की आपको notification मिलती रहे, सब्सक्राइब करिए नोटिफिकेशन मिलती रही शेयर करिए अपने फ्रेंड्स को ज़्याद से ज़्यादर शेयर करिए ताकि आपके फ्रेंड्स भी इन लेक्चर से फायदा उठा सके और अपनी अच्छे से प्रिप्रेशन कर सके तो स्टुडेंट्स फिर से मैं कह रहा हूँ कि शेयर के साथ सब्सक्राइब जरूर करिए सब्सक्राइब करने से आपको आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहेंगे मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए थेंक्यू थेंक्यू वेरी मुट